French car निर्माता Renault बहुत जल्द अपनी नेक्स्ट जनरेशन Duster SUV को भारत में पेश कर सकती है। media reports के मुताबिक कंपनी Duster के नए मॉडल पर काम कर रही है, जिसे अगले दो साल के अंदर वैश्विक बाजार में लॉन्च कर दिया जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि नई Duster में आकर्षक स्टाइलिंग और अत्याधुनिक फीचर्स के साथ प्रतिस्पर्धात्मक प्राइस रेंज में उतारी जाएगी। Renault ने हाल ही में Duster के उत्पादन को बंद किया है। यह SUV 2012 में लॉन्च के बाद लगभग एक दशक तक भारतीय बाजार में उपलब्ध रही। Renault Duster कंपनी की सबसे सफल SUV रही थी। उत्पादन के पहले वर्ष में Duster की लगभग चालीस हजार यूनिट की बिक्री कर ली गई थी। हालाँकि बाजार में लगातार कम हो रही बिक्री के कारण कंपनी ने Duster का उत्पादन 2022 में बंद कर दिया। जानकारी के अनुसार next generation Renault Duster C M F B L S platform पर तैयारी की जाएगी, जो जर्मन ऑटोमेकर फॉक्सवैगन के एम क्यू बी ए शून्य I N platform के समान है, जो टाइगुन, वर्टस, स्लाविया और कुशाक सहित मॉडलों में उपयोग किया जाता है। C M F B L S platform विशेष रूप से भारत जैसे विकासशील बाजारों के लिए तैयार किया गया है और सभी उत्सर्जन और वैश्विक सुरक्षा मानदंडों का अनुपालन करता है। नई Duster को बेहतर ईंधन दक्षता के लिए हाइब्रिड पावरट्रेन के साथ पेश किए जाने की उम्मीद है। उम्मीद की जा रही है कि इस SUV में स्क्वायर फेंडर्स, एलईडी हेडलाइट्स और इंटीग्रेटेड डीआरएल दिए जाएँगे। ऐसी भी अटकलें हैं कि Renault की नई Duster फोर एक्स चार संस्करण में लॉन्च नहीं होगी। पिछली पीढ़ी के Duster को केवल फोर एक्स चार संस्करण में ही भारत में बेचा जा रहा था। भारत में Duster SUV को एक डॉट छह लीटर पेट्रोल इंजन और एक दशमलव पाँच लीटर के नाइन के डीजल इंजन वाले दो वेरिएंट में पेश किया गया था। कंपनी ने वर्ष 2014 में एक लाख Duster बेचने का मील का पत्थर भी पूरा किया था। कंपनी ने 2016 में भारत में Duster के फेसलिफ्ट संस्करण को लॉन्च किया था, जिसमें ऑटोमेटिक गियर बॉक्स का विकल्प उपलब्ध था। Renault की कारों पर मार्च 2022 के डिस्काउंट की घोषणा कर दी है। कंपनी इस महीने अपने कारों पर एक दशमलव तीन शून्य लाख रुपए तक बचत का मौका दे रही है। कंपनी अपने चारों मॉडल्स क्विड, ट्राइबर, काइगर व Duster पर छूट दे रही है।